हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको बताएंगे pf संबंधित बहुत बड़ी जानकारी। दोस्तों अगर आपने भी अपनी बैंक की kyc अपने pf या यूएएन अकाउंट में कर रखा है और वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस बहुत दिनों से दिखा रहा है, या फिर आप चेक कर पा रहे हो तो आपको कुछ इस प्रकार से दिखा रहा होगा pending with employer for digital signature. ये दो ही कन्फ्यूजन होता है, ज़्यादातर जो आपका दिखाता है pending with employer for digital signature दिखाता है। तो दोस्तों आप परेशान हो जाते हो जब तक आपकी kyc अप्रूव्ड नज़र नहीं आएगी कुछ इस प्रकार से, चाहे वह पैन हो, चाहे आधार हो, चाहे बैंक हो, ठीक है, जब तक वह अप्रूव्ड नहीं आएगी एम्प्लॉयर के द्वारा या बैंक के द्वारा, तो दोस्तों आप अपना pf का पैसा तब तक नहीं निकाल सकते जब तक वह अप्रूव्ड लिखा नहीं आएगा, ठीक है। तो दोस्तों यही प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम आपको बताएंगे। अगर आपका भी बहुत दिनों से आपने अपना बैंक का pf या यूएन अकाउंट के साथ अपना kyc कर रखा है और pending with employer for digital signature दिखा रहा है, तो इसी का हम सॉल्यूशन आपको देंगे। इस वीडियो में बारीकी से आपको समझाएंगे कि किस प्रकार से आप भी अपना, अपना जो kyc है उसको अपलोड करा सकते हो। 101% आपको इसका सॉल्यूशन मिलेगा। तो दोस्तों आपसे बस छोटा सा एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम pf से संबंधित वीडियो डालते हैं जो आपकी पूरी हेल्प करती है। तो चलिए वीडियो में पूरा प्रोसेस बताते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको epfo टाइप कर देना, grievance लिख देना उसके पीछे, ठीक है। गूगल पर आपको आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर्ड grievance का आपको यहाँ पर दिखेगा, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। मैं आपको तीर के निशान से भी दिखा देता हूँ ताकि आप प्रॉपर समझ पाओ। ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है, ठीक है, ये ऑफिशियल है, ठीक है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने इसका जो इंटरफेस है कुछ इस प्रकार से आ जाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आ गया, ठीक है। यहाँ से जो आपने grievance है आपको डालना है, उसके लिए आपको क्या करना है, pf जो मेंबर है, क्योंकि आपका kyc से संबंधित काम है तो उसके लिए आपको यहाँ पर दिख रहा होगा pf मेंबर, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ तीर के निशान से, ये वाला आपको ऑप्शन दिख रहा है। लैंग्वेज आप सेलेक्ट भी कर सकते हो ऊपर की तरफ से, ठीक है। तो pf मेंबर मैं आपको यहाँ से सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ से आपका pf मेंबर सेलेक्ट हो गया है क्योंकि आप एक pf मेंबर हो, ठीक है। यहाँ पर बोला जाता है do you have claim ID, तो यहाँ से हमको यस या नो करना है। यस इसका मतलब कि हमने कोई क्लेम, क्लेम तो नहीं करा हमारा pf या यूएन अकाउंट के साथ, तो यहाँ से आपको यस या नो, ठीक है। तो दोनों में से आप ऑप्शन में आपको यस या नो में से एक को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से फटाफट अपना नो का सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से दोस्तों आपका यूनिवर्सल अकाउंट नंबर मांगता है, तो यूनिवर्सल अकाउंट नंबर आपको डाल देना है कुछ इस प्रकार से। यहाँ पर यहाँ पर जब आप अपना यूनिवर्सल अकाउंट नंबर डाल दोगे उसके बाद सिक्योरिटी कोड नज़र आएगा आपको इस प्रकार से। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर कैप्चा, कैप्चा को आपको इस ऑप्शन में डाल देना है। सेम आपको गेट डिटेल्स वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ से ये सभी डिटेल भर देता हूँ। यहाँ से दोस्तों आपको सबसे पहले आपका यूनिवर्सल अकाउंट नंबर नजर आएगा कुछ इस प्रकार से, यहाँ पर ये लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसके बाद में आपको यहाँ पर ईमेल वगैरह नज़र आ सकता है अगर आप डाल के रखते हो तो, ठीक है। यहाँ से आपका मोबाइल नंबर नज़र आता है इस प्रकार से। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर गेट ओटीपी लेना है, तो इसके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर आपका जो लिंक है उसके ऊपर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको ऑप्शन में डालने का एक ऑप्शन आता है तो उसको डालना है। चलिए मैं गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर यहाँ क्लिक कर देता हूँ।
दोस्तों यहाँ से एक ऑप्शन नज़र आता है जिसके अंदर लिखा होता है, आपको मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये बोला गया है कि मोबाइल नंबर पर आपका ईमेल या एड्रेस पर आपका वेरिफिकेशन का जो ओटीपी है वो भेज दिया गया है, तो उस ओटीपी को आपको इस ऑप्शन में यहाँ पर डालना होता है। उसके बाद आपको सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। चलिए तो फटाफट हमारा जो चेक करते हैं, हमारा मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आया है, उसको डालने के बाद में हम सबमिट पर क्लिक करते हैं। तो चलिए आप भी आपको दिखा देते हैं एकदम लाइव। यहाँ से दोस्तों आपको ओटीपी वेरिफिकेशन आपका दिखाता है सक्सेसफुली हो चुका है और आपको मैं दिखा भी रहा हूँ तीर के निशान से, ठीक है। तो यहाँ पर एक ओके का ऑप्शन आता है, इस ऑप्शन ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों नीचे की तरफ आपका ऑप्शन कुछ इस प्रकार से खुल जाता है, मेल फीमेल आपको सेलेक्ट कर लेना है, एड्रेस की जगह एड्रेस आपको डाल देना है कुछ इस प्रकार से। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ से लाइव दिखा देता हूँ। यहाँ पर मेल फीमेल आपको जेंडर को सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद में एड्रेस आपको डालना है प्रॉपर जो भी आपका एड्रेस है, ठीक है। एक बार कंफर्म कर लेना है, दोबारा एड्रेस आपको यहाँ डालना होता है, बचा कुचा जो होता है आपका, ठीक है। नीचे से मैं स्क्रॉल करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों एड्रेस डालने के बाद आपको अपना पिन कोड नंबर डाल देना है। इधर आपका जो कंट्री है कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है, ऑटोमेटिक यहाँ से सेलेक्ट होता है। अगर अदर हो तो अदर को सेलेक्ट करना है, स्टेट से आपको स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपका राज्य लगता है, ठीक है। यहाँ से आपको यहाँ पर अनरेटेड कॉन्टैक्ट नंबर आपको देना होता है, तो यहाँ से एक कॉन्टैक्ट नंबर आपको दे देना है, मोबाइल नंबर। फिर दोस्तों आपका यहाँ से कुछ इस प्रकार से सिक्योरिटी कोड नजर आता है, सिक्योरिटी कोड को आपको इस ऑप्शन में डाल देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से एक ऑप्शन दिखेगा मेंबर आईडी चुनने का, तो मेंबर आईडी आपको सेलेक्ट कर लेना है कि किस मेंबर आईडी की आपकी kyc इस समय अप्रूव्ड नहीं हुई है, ठीक है। तो उस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना होता है। तो चलिए यहाँ से मैं आपको ऊपर का प्रोसेस पूरा भरकर दिखा देता हूँ लाइव। यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हो जो एड्रेस वगैरह है प्रॉपर मैंने मेल फीमेल जेंडर वगैरह सेलेक्ट कर लिया, एड्रेस भी डाल दिया है। नीचे की तरफ और स्क्रॉल करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर जो स्टेट है सेलेक्ट हो चुका है, यहाँ से अल्टीमेट नंबर है जो यहाँ पर देख चुके हैं, यहाँ पर कैप्चा है जो कैप्चा भी डाल चुके हैं। अब यहाँ से जो नीचे का ऑप्शन है मेंबर आईडी का, उस पर क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन नज़र आएगा, तो उसके अंदर आपको pf ऑफिस सेलेक्ट करना है, तो कि क्योंकि जो आपकी पासबुक है उसको अप्रूव करने के लिए, बैंक की पासबुक अप्रूव करने के लिए अगर आपकी kyc एम्प्लॉयर के पास पेंडिंग होगी तो उसको अप्रूव मिल जाएगी, या फिर आपकी कंपनी के द्वारा वह होगी तो वहाँ से भी अप्रूव मिल जाएगी। तो pf ऑफिस को आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। अगर एम्प्लॉयर नहीं करता है तो pf ऑफिस उस पर दबाव बना के आपकी kyc को अप्रूव करवाएगा, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया। तो नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। pf ऑफिस पर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आपको ऑप्शन नजर आता है कि आप अपना जो grievance की जो कैटेगरी है उस कैटेगरी में आप अपना कैटेगरी सेलेक्ट करो कि किससे संबंधित है, कि kyc से संबंधित है तो kyc से संबंधित ही आपको सेलेक्ट करनी है। नीचे डिस्कशन होता है grievance का, जो डिस्कशन आपको लिखना होता है वह भी बताएंगे। उससे पहले हम हमारा कैटेगरी सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से दोस्तों आपको KYC related issue of subscriber pertaining PF office का आपको लेना है, ठीक है। तो यही ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है क्योंकि kyc से संबंधित यही ऑप्शन है आपकी kyc को अपलोड कराने के लिए, तो इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ।
दोस्तों एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि जो आपने kyc अपनी कर रखी है बैंक की, तो ये बैंक से संबंधित ही kyc की नहीं, यह आपका अगर आपने पैन भी दे रखा है, अगर आपने अपना पासवर्ड भी दे रखा है, तो यहाँ पर आपको ये kyc से रिलेटेड जो इशू है इसी ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो grievance के अंदर आप इस ऑप्शन को डालोगे तो जाके आपका काम आराम से हो जाएगा। तो kyc के अंदर जो ऑप्शन है वह आपको यही सेलेक्ट करना है। तो आपको ये जो मैं बता रहा हूँ आपको मेरी बात पर ध्यान देना है।
जब दोस्तों आप यहाँ पर अपना ये सेलेक्ट कर लेते हो तो उसके बाद grievance का जो डिस्कशन है वह आपको पूरा करना होता है। तो डिस्कशन में क्या-क्या लिखना होता है वह भी आपको बता देते हैं यहाँ पर। यहाँ से दोस्तों आपका जो डिस्कशन है कुछ इस प्रकार से आपको तैयार करना है, जिसमें लिखा होता है कि डी आपको लिखना है, जो मैं आपको समझा रहा हूँ वैसे ही आपको करना है। डियर सर, मैंने मेरे अपने pf में बैंक kyc रिक्वेस्ट तारीख आपको ले लेनी है, जिस तारीख को आपने अपनी सेडेड करी थी, kyc को अपडेट के लिए डाला था, ठीक है। तो जो पेंडिंग दिखा रही है उस डेट को आपको ले लेना है। तो आपको उसके बाद लिखना है डेट, और डेट लिखने के बाद मंथ लिख देना है जिस मंथ के अंदर हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपको लिखना है को लगाई थी लेकिन आज इतना इतना तारीख हो गया है, तो आपको समझ में आ गया कि कितना तारीख को आप अपना grievance को डाल रहे हो, तो उतना तारीख को भी लास्ट को आपको लेना है, ठीक है। को भी ये kyc अप्रूव नहीं करी गई है, तो मेरे घर में शादी है या अब जो इलनेस है या किसी भी प्रकार की जो भी प्रॉब्लम है आपको लिख देनी है, ठीक है। मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि आपको यही वर्ड लेना है, तो इस प्रकार से आपको ले लेना है। तो यहाँ पर लिखा गया कि, कि मुझे पैसों की ज़रूरत है, तो नीड में प्लीज़ मेरी बैंक kyc जल्दी से जल्दी अप्रूव करी जाए, तो धन्यवाद, thank you. जो भी आपको लिखना है अपने मैटर में आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। जैसा मैंने एक टॉपिक आपको एग्जांपल के तौर पे ये समझाया है, वर्डों का मैंने आपको दिया है, तो इन वर्डों को आपको यूज कर लेना है, इस प्रकार से आपको डालनी है। तो डेट आपको कैसे लेनी है मैं आपको बता चुका हूँ। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना डिस्क्रिप्शन को तैयार कर लोगे।
फिर यहाँ से दोस्तों आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करके अपना डॉक्यूमेंट को पीडीएफ को अपलोड कर देना है या अपडेट इसमें मार देना है। जो भी आपने अपना डॉक्यूमेंट जैसा आपको दिख रहा है वैसा आपको लगा देना है। समझ में आया आपको आया कि जैसा उसका प्रारूप नजर आ रहा है, जैसे pending with employee for digital signature का जो स्क्रीनशॉट है उसका पीडीएफ वगैरह आप यहाँ से अटैच कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको डॉक्यूमेंट कोई अटैच करना है तो, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। जब आप डॉक्यूमेंट अटैच करते हो तो उसके बाद यहाँ पर ऐड वाला जो ऑप्शन है आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो चलिए फटाफट हम अपना जो भी अटैच हमको करना है तो ऐड पर क्लिक कर देते हैं। अगर आपको लगाना है तो ठीक है, अगर नहीं लगाना तो यहाँ पर कोई ऐसा नहीं है कंपलसरी, ठीक है, यही आपको याद रखना है। दोस्तों अगर आप यहाँ देख पा रहे हो तो यहाँ पर लिखा हुआ था कि grievance की जो कैटेगरी है आपकी जो सेलेक्ट की गई है वह kyc रिलेटेड इशू है, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता होगा कि kyc हमारी हो नहीं रही है, तो उससे संबंधित हमने कंप्लेंट डाली है या grievance डाला है हमने, ठीक है, शिकायत करी है epfo से, ठीक है। तो pf ऑफिस में हमने ये डाली है। और एक्शन, यहाँ पर जो एक्शन है अगर हुआ नहीं है अभी तक तो ठीक है, अगर होता है तो आपको बताया जाएगा। यहाँ पर एडिट अगर आपको कुछ करना है तो आप यहाँ से एडिट पर क्लिक करके कर सकते हो, या अगर आपको ये समझ में नहीं आया है, आपका गलत भर गया तो रिमूव भी कर सकते हो, ठीक है। तो हमें कुछ नहीं करना है, यहाँ से नीचे की तरफ एक ऑप्शन आपको नजर आएगा। दोस्तों आपको मैं दिखा देता हूँ, जो आपको नीचे ऑप्शन दिखता है जो मैं आपको बता भी चुका हूँ सबमिट का, ठीक है। तो इस सबमिट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होता है। तो हमारा यहाँ से सब कुछ हमने देख लिया है, चेक कर लिया है। तो यहाँ से मेंबर आईडी वगैरह भी आपको शो करती है, लेकिन निजी पहचान को ध्यान में रखते हुए हम इसे आपको दिखा नहीं सकते हैं। सबमिट पर हम आपको क्लिक करके दिखा देते हैं। यहाँ से आपका फॉर्म सबमिट सक्सेसफुली हो चुका है। तो आप यहाँ देख सकते हो कि your grievance has been lodged और successfully with the following registration and number. तो यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिलता है आपको, जो आपने कंप्लेंट डाला है, तो उस grievance की जो कंप्लेंट आपकी हुई है उस नंबर को आपको नोटिस कर लेना है, लिख लेना है या फिर आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, क्योंकि जब भी आप अपना स्टेटस चेक करोगे अपना grievance का तो आपको नजर आता है, तो उसके अंदर आपको जो नजर आएगा उससे आप क्या है अपना स्टेटस आराम से चेक कर पाओगे। ठीक है, तो यहाँ से आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ से दोस्तों हमारी जो grievance की जो कंप्लेंट हमने दर्ज की है उसका एक मेंबर आईडी नजर आता है और रजिस्ट्रेशन नंबर है जो वो भी आपको दिख रहा होगा। मैं आपको यहाँ से दिखा भी रहा हूँ, इसी नंबर को यहाँ से नोटिस किया जाता है। निजी पहचान को ध्यान में रखते हुए हम आपको ये दिखा नहीं सकते, तो इस नंबर को आपको नोटिस कर लेना है, जो तो आपको थोड़ा धुंधला भी दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ से ऑफिस के अंदर जो आपकी कंप्लेंट गई है वो ऑफिस नेम आपको नजर आता है, जिसकी EPFO रीजनल ऑफिस, और जिस जगह का स्टेट वगैरह या जो उसका डिस्ट्रिक्ट लगता है या स्टेट लगता है वह सभी आपको यहाँ से नजर आएगा कि आपकी जो कंप्लेंट है किस ऑफिस के अंदर गई है। ठीक है, तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपना grievance को रजिस्टर्ड कर सकते हो। अगर आपकी kyc Pending दिखा रहा है बहुत दिनों से, तो फिर दोस्तों आपकी यहाँ से कंप्लेंट है जो आपने अभी की है इस पर 101 परसेंटेज आपकी जो कंप्लेंट है उस पर सुनवाई होगी और सुनवाई होने के बाद में आपकी जो kyc है वह अप्रूव्ड आपको नजर आएगी। तो दोस्तों यहाँ से इस प्रकार से आप अपना कंप्लेंट दर्ज कर सकते हो के kyc संबंधित जो अगर आपकी KYC pending with employee for digital signature आ रही है बहुत दिनों से, तो इसका यही सॉल्यूशन है। प्रॉपर मैंने समझाया है, अगर आपने वीडियो पूरा देखा होगा तो इसके अंदर मैंने एक एक चीज़ बताई आपको और अवगत करा दिया है पूरा, और आपको समझ में भी आ गया होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपना grievance को रजिस्टर्ड कर सकते हो। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।